एक समय की बात है, एक गांव में एक नाई रहता था। यह नाई बहुत ही मेहनती और कुशल था। उसके द्वारा बनाई गई शेविंग्स को लोग बहुत पसंद करते थे। एक दिन नाई को वापस अपने घर जाना था। रात का समय हो गया और वह गांव के रास्ते से जा रहा था। रास्ते में उसे एक भूत दिखाई दिया। नाई को देखकर भूत उसके पास आया और उससे बोला,
ऐ नाई, मुझे तेरी मदद की ज़रूरत है। क्या तू मेरी मदद कर सकता है?
नाई डर गया था, लेकिन उसने साहस जुटाया और कहा,
हाँ, मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ। मुझे क्या करना होगा?
मुझे तुमसे एक काम करवाना है। मेरा एक दोस्त है, उसने जंगल में अपना ठिकाना बनाया हुआ है। जंगल में रहने के कारण उसे बहुत प्यास लगती है और उसे उचित मात्रा में पानी की आवश्यकता पड़ती है। मैं चाहता हूँ कि तुम उस तक पानी पहुँचाओ और उसकी मदद करो। क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो?
नाई ने भूत की बात सुनी, एक बोतल लेकर भूत के साथ चल दिया। वे जंगल पहुंचे और वहां एक छोटा सा झरना था। नाई ने बोतल को झरने में डाला और उसे भरा, फिर भूत के दोस्त को पानी पिलाया। भूत का दोस्त बहुत खुश हुआ और नाई की मदद के लिए धन्यवाद कहा। भूत और नाई वापस गांव की ओर चले आए। भूत ने नाई को धन्यवाद दिया। नाई को बहुत खुशी हुई क्योंकि उसने अपने जीवन में एक नया अनुभव प्राप्त किया। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि कभी-कभी हमें डर को पार करने और दूसरों की मदद करने के लिए बाहर निकलना चाहिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसी लगी मेरी ये कहानी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ दोस्तों, आपने अभी तक मेरे चैनल Tapu Ke Cartoon को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन को दबाकर अभी सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। जय श्री राम दोस्तों।